साथियों, आज की कक्षा में आपका स्वागत है। NCERT इतिहास कक्षा बारह अध्याय दो राजा किसान और नगर के क्रम में हमने अभी तक दो भाग पूरे कर लिए हैं। आज हम तीसरे भाग की शुरुआत कर रहे हैं। तो आइए विद्यार्थियों, मेरे साथ जुड़िए और आगे बढ़िए। अध्ययन की शुरुआत करने से पूर्व नीचे दिए गए लिंक को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने साथियों को शेयर कीजिए। विद्यार्थियों, आज के हमारे इस भाग में हम दक्षिण भारत के कुछ प्रमुख सरदार व सरदारियों का अध्ययन करेंगे। प्रमुख सरदार व सरदारियों के कार्यों का अध्ययन करेंगे, उनसे संबंधित तथ्यों पर चर्चा करेंगे। साथ ही हम इस बात पर भी अध्ययन करेंगे कि किस प्रकार से राजा स्वयं को देवता के समान स्थापित करके अपनी पूजा करवाते थे और स्वयं को देवतुल्य स्थापित करते थे। गुप्त साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई उस पर चर्चा करेंगे। गुप्त साम्राज्य के स्रोतों पर अध्ययन करेंगे। तो आइए विद्यार्थियों, अध्ययन की शुरुआत करते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में दक्षिण क्षेत्र में कुछ प्रमुख सरदार व सरदारियाँ हुए हैं। यहाँ का जो क्षेत्र है जो तमिलकम कहलाता है, तमिलकम क्षेत्र के अंतर्गत तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश व केरल के कुछ हिस्से सम्मिलित हैं। यहाँ पर मुख्य रूप से तीन राज्य थे, चोल, चेर और पांड्य। ये तीनों ही राज्य सरदारियों के रूप में इनका उदय हुआ। तीनों को हम सरदारियों के रूप में जानते हैं। आगे अभी हम पढ़ेंगे सरदार व सरदारियों से क्या तात्पर्य है। ये राज्य बहुत ही समृद्ध थे और स्थायी सिद्ध हुए हैं। अब हम सरदार के ऊपर चर्चा करेंगे कि सरदार से क्या तात्पर्य है। सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता है जिसका पद वंशानुगत भी हो सकता है और नहीं भी। इससे तात्पर्य यह है कि पूर्व में यदि कोई सरदार था तो उसका पुत्र वंशानुगत रूप से सरदार हो सकता है, और यदि उस क्षेत्र के शासक की मंशा यह है कि उसे सरदार के रूप में स्थापित नहीं किया जाए तो सरदार नहीं भी हो सकता है। उसके समर्थक उसके खानदान के व्यक्ति होते हैं, उसके परिचित व्यक्ति होते हैं। विद्यार्थियों, अब हम इस बात पर ध्यान देंगे कि सरदार के कार्य क्या हैं, क्या-क्या कार्य सरदार द्वारा किए जाते हैं। पहला कार्य, विशेष अनुष्ठान का संचालन करना। कोई भी अनुष्ठानिक कार्य है तो सरदार की अनुमति से ही होते हैं। दूसरा, युद्ध का नेतृत्व करना। तीसरा, लड़ाई झगड़े विवाद को सुलझाना, परिवार के झगड़ों को सुलझाना, अपने सरदार के क्षेत्र में व्यक्तियों के झगड़ों को सुलझाना। चौथा और महत्वपूर्ण कार्य, वह अपने अधीन लोगों से भेंट लेता है। विद्यार्थियों, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। वह उसके अधीन जो जितने भी लोग हैं उनसे भेंट लेता है और अपने समर्थकों में उस भेंट को वितरित करता है। यह महत्वपूर्ण बिंदु था।
सरदार का यह प्रमुख कार्य है कि उसके अधीन जितने भी लोग हैं उनसे वो भेंट लेगा, वो उसे गिफ्ट देंगे। साथ ही सरदार उन भेंटों को अपने समर्थकों में वितरित करता है ताकि उसकी व्यवस्था बनी रहे, उसका सरदार का पद बना रहे। राजा व सरदार में क्या अंतर है? अब हमारे समक्ष ये प्रश्न आ रहा है कि अगर सरदार के ये सभी कार्य हैं तो राजा व सरदार में क्या अंतर है? राजा व सरदार में एक मुख्य अंतर है, वह है राजा करों की वसूली करता है जबकि सरदार अपने अधीन लोगों से भेंट लेता है। करों की वसूली नियमित होती है, प्रत्येक वर्ष होती है, जबकि भेंट में नियमितता होना आवश्यक नहीं है। भेंट कभी भी दी जा सकती है, बार बार दी जा सकती है या नहीं भी दी जा सकती। अगला महत्वपूर्ण बिंदु सरदारी। यहाँ पर प्रारंभ में हमने देखा था कि सरदार व सरदारियाँ, सरदार से अर्थ हमने समझ लिया, सरदारी का क्या तात्पर्य है? कोई स्थायी सेना या अधिकारी नहीं होते। सरदारी के कभी भी कोई भी स्थायी सेना भी नहीं होती और कोई अधिकारी भी नहीं होते। ये इनके अधीन लोगों से भेंट लेते हैं और ये समृद्ध होते हैं। तात्पर्य ये हुआ कि सरदार व सरदारी में सरदार थोड़े ऊपर के हैं, सक्षम लोग हैं, उनके पास अपनी सेना भी है और लोगों पर नियंत्रण भी करते हैं। लेकिन सरदारी के पास अपनी कोई सेना नहीं है, यद्यपि वह लोगों से भेंट लेते हैं और वह समृद्ध भी है। आइए विद्यार्थियों, अब हम दक्षिण व पश्चिम भारत में कौन से प्रमुख सरदार थे उसके ऊपर ध्यान देते हैं। यहाँ पर हमने पहला लिया है सातवाहन। सातवाहन का क्षेत्र कौन सा था? मध्य और पश्चिम भारत के क्षेत्रों पर शासन। कब शासन हुआ यह? लगभग द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व से द्वितीय शताब्दी ईस्वी तक, और इनका क्षेत्र था मध्य व पश्चिमी भारत। दूसरे प्रमुख सरदार हैं शक। भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम उत्तर और पश्चिम में शासन करने वाले मध्य एशियाई मूल के शासक। इनका जो मूल था वो मध्य एशिया था। इन्होंने भी पश्चिम उत्तर भारत पर शासन स्थापित किया। विद्यार्थियों, अब हम दक्षिण भारत की प्रमुख सरदारियों का अध्ययन करेंगे। जैसे कि हमने पूर्व में भी पढ़ा था कि दक्षिण भारत की प्रमुख सरदारियाँ तीन हैं, चोल, चेर व पांड्य। इन तीनों की जानकारी के स्रोत कौन से हैं? इन तीनों की जानकारी के स्रोत हैं तमिल संगम ग्रंथ। दक्षिण भारत के जो साहित्यिक ग्रंथ हैं संगम ग्रंथ कहलाते हैं, और ये संगम ग्रंथों में चोल, चेर व पांड्य सरदारों के बारे में उल्लेख किया हुआ है। इन्हीं से हमें इनकी जानकारी प्राप्त होती है। आइए विद्यार्थियों, अब हम इन सभी शासकों की जानकारी मानचित्र के माध्यम से करते हैं। विद्यार्थियों, आपके समक्ष कुछ महत्वपूर्ण राज्य और नगरों के साथ भारत का मानचित्र उपस्थित है। इस मानचित्र में हम कुछ प्रमुख सरदार व सरदारियों के बारे में अध्ययन करेंगे। आप देख सकते हैं कि भारत के पश्चिम उत्तर क्षेत्र में शक शासक का स्थान हमें दिखाई दे रहा है। यह जो क्षेत्र था, जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि शक जो थे वो भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिम उत्तर और पश्चिम में शासन करने वाले मध्य एशियाई मूल के शासक थे। तो ये लोग कहाँ से आए थे? ये लोग मध्य एशिया से आए थे।
मध्य एशिया से आने के बाद इन्होंने भारत के पश्चिम उत्तर क्षेत्र में अपना राज्य स्थापित किया। दूसरा महत्वपूर्ण जो शासक हुए हैं वह हैं सातवाहन। सातवाहनों की स्थिति भी हमें मानचित्र पर दिखाई दे रही है और सातवाहन भी मध्य और पश्चिम भारत के क्षेत्रों पर शासन करते थे। ये दोनों प्रमुख सरदार थे। इसके अतिरिक्त अभी हमने तीन सरदारियों के बारे में अध्ययन किया और नाम थे इनके चोल, चेर और पांड्य। आप देख सकते हैं कि तीनों ही दक्षिण भारत में स्थित हैं और यह सरदारियों के रूप में जाने जाते हैं। इस प्रकार विद्यार्थियों हमने सरदार व सरदारियों का अध्ययन किया। विद्यार्थियों, शासकों ने किस प्रकार स्वयं को दैविक राजा के रूप में स्थापित किया उसके ऊपर हम अध्ययन करेंगे। शासक स्वयं को देवतुल्य स्थापित करना चाहते थे जिससे प्रजा में उनका दबदबा बना रहे। इसी वजह से उन्होंने अपने आप को देवता के रूप में चित्रित करने का प्रयास किया। यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं कुषाण शासकों का। कुषाण शासकों का जो शासनकाल है वह मध्य एशिया से लेकर पश्चिम उत्तर भारत तक शासन करने वाले एक शासक थे और यह प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी तक इनका शासन रहा। जैसा कि आपको यहाँ मानचित्र में भी दिखाई दे रहा है कि मानचित्र में कुषाण शासकों का जो साम्राज्य है वह मध्य एशिया से लेकर भारत तक विस्तृत है। कुषाण शासकों ने स्वयं को देवताओं के रूप में स्थापित किया। उन्होंने अपने आप को देवताओं से जोड़ा। जिस प्रकार के राजधर्म को कुषाण शासकों ने स्थापित करने का प्रयास किया उससे उनकी इस इच्छा का प्रमाण मिलता है कि वे स्वयं को देवता बनाना चाहते थे। उन्होंने अपने सिक्कों और मूर्तियों के माध्यम से लोगों में देवता का रूप प्रचारित करने का प्रयास किया। उदाहरण, उत्तर प्रदेश में मथुरा के पास माट के देव स्थान पर एक कुषाण शासक की विशालकाय मूर्ति मिली, जैसा कि आप यहाँ पर चित्र में देख रहे हैं। यह विशाल मूर्ति इस बात की द्योतक है कि कुषाण राजा स्वयं को ईश्वर बताना चाहते थे, देवता बताना चाहते थे। साथ ही साथ आप यहाँ सिक्कों में भी देख सकते हैं कि सिक्कों के एक तरफ स्वयं राजा प्रदर्शित हो रहा है और सिक्के के दूसरी तरफ देवता स्थापित हैं। इससे तात्पर्य है कि कुषाण शासक स्वयं को देवता तुल्य मानते थे। इस प्रकार के उदाहरण हमको अफगानिस्तान के कुछ क्षेत्रों से भी प्राप्त हुए हैं। वहाँ के क्षेत्रों से भी हमें इस प्रकार की मूर्तियाँ मिली हैं। कई कुषाण शासकों ने अपने नाम के आगे देवपुत्र की उपाधि धारण की। देवपुत्र से तात्पर्य हुआ देवताओं का पुत्र या देवता के समान, क्योंकि देवता का पुत्र है वह भी देवता ही होगा। विद्वान ऐसा मानते हैं कि कुषाण शासकों ने चीनी शासकों से प्रेरित होकर, जो कि चीनी शासक स्वयं को स्वर्गपुत्र कहते थे, तो यह प्रेरणा उन्होंने चीन के शासकों से ली होगी और उन्होंने अपने नाम के आगे देवपुत्र लगाया।
विद्यार्थियों, अब हम गुप्त साम्राज्य का परिचय प्राप्त करते हैं। मौर्य काल के बाद में गुप्त काल भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। इस समय में जितना विकास हुआ उतना प्राचीन भारत में किसी भी समय विकास नहीं हुआ। गुप्त साम्राज्य की स्थापना करने वाला व्यक्ति था श्रीगुप्त और श्रीगुप्त ने लगभग 275 ईस्वी में गुप्त साम्राज्य की स्थापना की। गुप्तों की जो राजकीय भाषा है वह संस्कृत थी और यह इस समय समृद्धि का क्षेत्र था। समृद्धि बहुत ज़्यादा थी, इस वजह से यहाँ के जो सिक्के मिले वो अधिकतर सोने के मिले हैं। राजाओं ने सोने के सिक्के जारी करवाए। गुप्त साम्राज्य में कवियों द्वारा अपने शासकों की प्रशंसा में प्रशस्तियाँ लिखी गई और उन प्रशस्ति के माध्यम से हम गुप्त राजवंश के क्रम को निर्धारित कर पाते हैं, गुप्त शासकों की जानकारी ले पाते हैं। साथियों, अब हम प्रयाग प्रशस्ति का वर्णन करेंगे। प्रयाग प्रशस्ति के माध्यम से हमें गुप्त साम्राज्य के शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। प्रयाग प्रशस्ति की रचना समुद्रगुप्त के राजकवि हरिषेण द्वारा की गई थी और यह संस्कृत भाषा में लिखा गया है। जैसा कि हमने पूर्व में भी पढ़ा था, गुप्त काल में मुख्य रूप से संस्कृत भाषा पर जोर दिया जाता था। प्रयाग प्रशस्ति को हम इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख के रूप में भी जानते हैं क्योंकि इसकी प्राप्ति हमें इलाहाबाद में हुई है। प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का वर्णन किया गया है और इन्हीं विजय अभियानों की वजह से समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा गया है। यह अभिलेख उसी स्तंभ पर उत्कीर्ण है जिस पर पूर्व में अशोक का हमको लेख प्राप्त होता है। तो शिलालेख वही है जिस पर पहले अशोक ने लिखवाया था, उसी क्रम में फिर इस पर हरिषेण ने समुद्रगुप्त के बारे में लिखा है। प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त के राज्याभिषेक, दिग्विजय और व्यक्तित्व पर प्रकाश डाला गया है। समुद्रगुप्त के लिए इसमें जो शब्द प्रयोग में लिए गए वह है कविराज। और गायन व संगीत में दक्षता के कारण गुरु तुम्बरु व नारद को भी लज्जित करने वाला, लाख गायों का दानी, उच्च कोटि का विद्वान व विद्या का संरक्षक कहा गया है। साथ में समुद्रगुप्त को धर्म की प्राचीर भी कहा गया है। इससे ये तात्पर्य है समुद्रगुप्त का व्यक्तित्व तो बहुत विशाल था और वह हर क्षेत्र में निपुण था। देवताओं में उसे कुबेर के समान, वरुण, इंद्र और यम के समान माना गया है। तो यहाँ पर हमें यह भी स्पष्ट हो रहा है कि शासक स्वयं को देवताओं के रूप में भी स्थापित करते थे। हरिषेण ने उसे कुबेर, वरुण, इंद्र और यम के समान माना है। इस प्रकार विद्यार्थियों, प्रयाग प्रशस्ति की अलंकारिक भाषा जो कि संस्कृत में है, उसकी ब्राह्मी लिपि और चंपू शैली तात्कालिक समृद्ध साहित्य की प्रतीक है। चंपू शैली से तात्पर्य है, कोई भी साहित्य जब गद्य व पद्य में एक साथ लिखा जाता है तो उसे हम चंपू शैली कहते हैं। इस प्रकार विद्यार्थियों, आज हमने दक्षिणी भारत के सरदार व सरदारियों का अध्ययन किया, साथ ही गुप्त साम्राज्य की स्थापना और प्रमुख रूप से प्रयाग प्रशस्ति पर अध्ययन किया है। अगले क्रम में हम पुनः शीघ्र मिलेंगे। धन्यवाद।